क्या हुआ एक बार कि ब्राहमण को जाना था प्र्देश कि पत्णी से अधार कि हम तो प्र्देश जाएंगे पत्णी ने कहा महाराण आप प्र्देश जाओगे तो हमारा क्या होगा क्योंकि ब्राम्मनी बहुत अच्छी नियम की पक्की थी जब तक पती को भोजन नहीं करवा देती थी तब तक खुद भोजन नहीं करती जब तक पती को सुला नहीं देती तब तक सोती नहीं थी यही पती धर्म का नियम है पहले की जमाने में ह स्त्रियों का विभाहिस्त इस्त्रियों का नियम है पती का जो सीठ प्रशाधी है। असमें भुजन करना चाहिए। इससे प्रेम बढ़ता है, प्रिती बढ़ती है, घर में मंगल होता है। पहले के जमाने में माताएं रोटी बनाती थी, तो पहली रोटी गाय को, लाश्ट की रोटी कुट्ता को, अब थोड़ा मौडरन जमाना आ गया, आज की कुछ माताएं, सब नहीं, कुछ खासका जबलपुर की नहीं, कहीं और की, आज कल की माताएं, पहली रोटी खुद खा लाश्ट की रोटी खसाम को, कुछ, सब नहीं, अब आप अर्थ समझ जाओ, खुद गवुमाता बनना चाहे थी, बुडो सीताराम, सीताराम, जोर से बोलो, सीताराम, स्री सीताराम, ब्राम्वनी का धर्मता, बोली महराज, आप चले जाएंगे, हमारा पति पर धर्मनष्ट हो जाएगा, क्या करें, हाँ एक उपाए, बड़िया उपाए, हम अपनी मूर्ती बना देते हैं, जो तुम हमारी पूजा करती हैं, वो मूर्ती की पूजा करने लगी, एक दिन मूर् उससे भोजन करवा ही रही थी, तब तक दर्वाजा खट खटाया, कौन? मैं तुम्हारा पती, दर्वाजा खोलो, अब ब्राम्वनी करवा रही थी भोजन, उसी बीच में असली पती आ गया, अब वो धर्म में पड़ गई, अगर भोजन छोड़ कर जाती है, तो प्रतिव धर्म नष्ट होता, गोपियां हाँ जोड़ के बोली, बताओ ठाकुर जी, अब वो ब्राम्वनी करे तो करे क्या, भगवान मुश्कुरा के बोले, बढ़िया हो पाए है, देभी, चित्र की पूजा तब तक करनी चाहिए, जब तक चरित्र में पती ना आ जाए, जितना से आज हम यही तो कर रहे हैं, जो हमारे पती है, उनकली पती है, मिठी के पती है, वो मिठी में मिल जाएंगे, आप परमपती है, हम उनको त्याग कर अगर आपकी सरण में आए हैं, तो हमने क्या गुनाहि किया है?